तो और मेरे भाइयों, क्या हाल चाल, उम्मीद करता हूँ आप सभी बढ़िया होंगे। एंड दोबारा से आ चुके हैं एक और नए वीडियो के साथ वापस। एंड आप लोगों को तो याद ही होगा कि मैंने कुछ दिनों पहले एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने आपको बताया था iQOO 11 versus iPhone 12 and उसमें एंड्रॉयड वर्सेस iOS हुआ था एक तरह से। तो लोगों को क्या चाहिए था कि एंड्रॉयड वर्सेस एंड्रॉयड करो एक बार, iQOO 11 versus ROG का कोई फ़ोन, मतलब ऐसा एंड्रॉयड होना चाहिए कोई फ़ोन जो भी कंपैरिजन कर रहे हो। तो मैं लेके आ चुका हूँ इस वाले वीडियो में। एंड इस वाले वीडियो में हम बात करने वाले हैं iQOO 11 versus ROG 6 के बारे में। ये दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन अच्छा होने वाला है, क्योंकि कुछ दिनों पहले जब ROG 6 आया था उस टाइम पे बोला जा रहा था कि ROG 6 इस मतलब इंडिया का सबसे फास्टेस्ट गेमिंग फ़ोन होने वाला है यूँ, लेकिन अभी iQOO 11 आ चुका है तो इसको बोला जा रहा है कि इंडिया का सबसे फास्टेस्ट गेमिंग फ़ोन ये है नंबर वन पे। तो अभी इन दोनों के बीच में कंपैरिजन करेंगे और आपको ये बताएंगे कि दोनों का गेमिंग परफॉर्मेंस कैसा रहने वाला है, BGMI PUBG में क्या Graphics देखने को मिल जाएंगे, सब कुछ आपको बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना एंड ज़्यादा फोकस ना करते हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, इन दोनों डिवाइसेस के टॉप एंड वेरिएंट की बात करने वाले हैं हम। तो iQOO 11 में आपको सिक्सटीन जी बी रैम और two fifty six G B storage देखने को मिल जाता है, जबकि ROG 6 में आपको ट्वेल्व जी बी रैम और टू फिफ्टी सिक्स जी बी का स्टोरेज देखने को मिल जाएगा। दोनों फ़ोन में आपको टू फिफ्टी सिक्स जी बी का स्टोरेज देखने को मिल जाता है। अगर प्राइस की बात करूँ मैं तो iQOO 11 का प्राइस आपको सिक्सटी फाइव थाउजेंड के अराउंड देखने को मिल जाएगा और ROG 6 का seventy two thousand. I know price में इतना मतलब डिफरेंस है, लेकिन फिर भी कुछ नहीं कर सकते क्योंकि दोनों के टॉप एंड वेरिएंट मेरे को उठाने थे। एंड अभी एक और चीज़ आपको दिखाऊंगा मैं, आ, मतलब थोड़ा वीडियो को पूरा एंड तक देखो, आपको थोड़ी बहुत दिक्कतें बताऊंगा सारी, और लास्ट में अपन इसका एकदम परफॉर्मेंस मेन जो गेमिंग रिव्यू है ना वो प्रॉपर कर देंगे। बाकी अभी तो थोड़ा स्पेसिफिकेशंस का कंपैरिजन चल रहा है, ठीक है। सबसे पहले मैं बात करूंगा इन दोनों Device के प्रोसेसर के बारे में। तो गाइस, iQOO 11 में आपको Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा 64 बिट के आर्किटेक्चर के साथ, 4 नैनोमीटर के फैब्रिकेशन के साथ एंड रैम टाइप आपको L P D D R five X देखने को मिल जाता है। एंड अगर मैं बात करूँ ROG 6 की तो Qualcomm Snapdragon 8 plus Gen 1 का आपको इसमें प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा 64 बिट के आर्किटेक्चर के साथ, 4 नैनोमीटर के फैब्रिकेशन के साथ और L P D D R five आपको इसमें रैम टाइप देखने को मिल जाएगा। अगर मैं बात करूँ दोनों डिवाइसेस के डिस्प्ले के बारे में तो six point seven eight inches की एमोलेड डिस्प्ले और 1800 नीट्स की peak brightness and H D R ten plus के सपोर्ट के साथ आपको वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाएगा iQOO 11 में। और ROG 6 की बात करूँ तो six point seven eight inches की एमोलेड डिस्प्ले, 1200 नीट्स की peak brightness, H D R ten plus का सपोर्ट एंड 165 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा। रिफ्रेश रेट आपको ROG 6 में ज़्यादा देखने को मिल जाता है, बाकी दोनों बराबर है। हाँ, लेकिन एक और चीज़ मैं बात करूँ अगर तो 1800 नीट्स की पीक ब्राइटनेस आपको iQOO 11 में देखने को मिलती है। तो मेरे हिसाब से iQOO 11 आपको धूप में मतलब सनलाइट वगैरह में आपको अच्छा दिखा के दे देगा। लेकिन अगर बात करूँ मैं गेमिंग में थोड़ा स्मूथ एक्सपीरियंस की तो आपको ROG 6 में एकदम मतलब समझ रहे हो ना, स्क्रीन वगैरह का एकदम स्मूथ सा चलेगा एंड नॉर्मल नॉर्मल यूज़ में भी एकदम अच्छा रहने वाला है। बाकी आप अगर मल्टीटास्किंग वगैरह करते हो तो अठारह सौ नीट्स वाला सही रहेगा आपको, धूप वगैरह में या कहीं भी आप जाके देखो तो सही रहेगा एकदम। अभी बात कर लेते हैं दोनों डिवाइसेस के कैमरा के बारे में। 50 megapixel plus 13 megapixel plus 8 megapixels का इसको आपको है ना iQOO 11 में कैमरा लेंसेज देखने को मिल जाता है और ROG 6 में 50 megapixel plus 30 megapixel 13 megapixel plus 5 megapixels के आपको कैमरा लेंसेज देखने को मिल जाएंगे। और फ्रंट कैमरा की बात करूँ तो iQOO 11 में आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है, जबकि आपको ROG 6 में 12 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाएगा। फाइव थाउजेंड एम एच की फाइव थाउजेंड एम एच की आपको मैसिव बैटरी देखने को मिल जाएगी iQOO 11 में, और ROG 6 में आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की मैसिव बैटरी देखने को मिल जाएगी। बैटरी के हिसाब से ROG 6 ज़्यादा बड़ा है, लेकिन चार्जिंग में वही मात खा जाता है, ये ROG 6 बहुत धीरे चार्ज होगा, जबकि आपका iQOO 11 बहुत फास्ट चार्ज हो जाएगा। आपका 120 वॉट का आपको इसमें फास्ट चार्जर देखने को मिल जाएगा iQOO 11 में, और 65 वॉट का आपको फास्ट चार्जर ROG 6 में देखने को मिल जाता है। अगर मैं बात करूँ दोनों के कनेक्टिविटी के तो फाइव जी कनेक्टिविटी के साथ आपको देखने को मिल जाएंगे। और एक दिक्कत है iQOO 11 में, सिर्फ उसमें हेडफोन जैक आपको देखने को नहीं मिलेगा, USB type C देखने को मिलता है, लेकिन ROG 6 में आपको हेडफोन जैक 3.5 mm का जैक देखने को मिल जाएगा। एंड यहाँ पर तो बात हो गई इन दोनों के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, और ज़्यादा डिटेल में भी हम बात करने नहीं वाले स्पेसिफिकेशंस में, लेकिन अभी मैं बात करूँ इन दोनों के परफॉर्मेंस के हिसाब से कि कौन सा परफॉर्मेंस अच्छा होने वाला है। वैसे फ़िलहाल से देखा जाए तो iQOO वालों ने बोला है कि एकदम मतलब बेस्ट, इंडिया का सबसे fastest gaming phone iQOO 11 है यूँ। एंड जहाँ तक मुझे लगता है, मेरे को भी यही लगता है। अभी इन दोनों में कंपैरिजन बताऊँ ना अगर, तो मेनली प्रोसेसर की बात करूँगा मैं। देखो स्नैपड्रैगन का एट जेन टू का आपको इसमें प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, एंड उससे थोड़ा अपग्रेड आपको देखने को मिल जाएगा इसमें, और अच्छे से मतलब ऑप्टिमाइज वगैरह सब कुछ हो रखा है। बैकग्राउंड से कोई नॉइस आ रही हो तो सॉरी, लेकिन हाँ मेरे हिसाब से iQOO 11 सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस आपको निकाल के दे देगा। लेकिन अगर मैं बात करूँ ROG 6 की तो वो भी कोई बुरा नहीं है, बट ऐसा है कि आप पैसा फूकना चाहते हो और आपको उससे कोई मतलब नहीं है तो ROG 6 ले लो। दोनों ही फ़ोन लगभग सेम है सिर्फ, लेकिन अगर आपको सिर्फ परफॉर्मेंस से मतलब है तो आप ले सकते हो अपना iQOO 11। बस यहाँ पे मतलब वीडियो को ख़त्म करते हैं, टाटा बाय बाय। कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट कर देना।